दानिश कनेरिया पर शोय बक्तर का नया बयान बोले मेरी बात को गलत समझा गया नई दिल्ली पूर्व पाकिस्तानी तेज केंदबाद शोय बक्तर ने दानिश कनेरिया पर भी अपने बयान पर सफाई दी है उन्होंने कहा है कि कनेरिया को लेकर दिये गए उनके बयान को पूरी तरह गलत समझा गया अक्तर ने कहा कि उनके बयान की पूर्व लैक स्पिनर को उनके हिंदू धर्म से संबंध रखने के चलते कई लोग उन्हें टीम में नहीं देखना चाहते थे को पूरी तरह गलत समझा गया उन्होंने कहा कि धार में काधार पर किसी के साथ भेदभाव करना उनकी टीम का कल्च नहीं है गुरुवार को अक्तर ने आरोप लगाया था कि टीम में कई ऐसे लोग थे जो कनेरिया को पाकिस्तानी टीम में नहीं देखना चाहते थे चुनकि वो हिंदू धर्म को मानने वाले हैं इसके बाद कनेरिया ने भी कहा था कि कुछ खिलाडी थे जो उन्हें टारगेट करते थे लेकिन उन पर धर्म परिवर्तन का दबाव कभी नहीं बनाया गया कनेरिया मामले पर बोले इंजी हमारा दिल बड़ा है शनिवार को पूर्व कप्तान इंजमाम उलहक ने कहा कि उनकी टीम में कभी ऐसा नहीं था इंजमाम ने कहा था कि कनेरिया ने सबसे ज़्यादा क्रिकेट उनकी कप्तानी में ही खिला है यहां देखे कनेरिया मामले पर शोएब अक्तर की पूरी सफाई अक्तर ने कहा मेरे बयान को लेकर जो भी बवाल मचा मैं उसे देख रहा था मेरे बयान को पूरी तरह गलत समझा गया अपने यूट्यूब चैनल पर अक्तर कने कहा कि टीम में एक माइनस दो खिलाडियों ने कनिरिया को लेकर भिभाव भरी तिपणी की लेकिन टीम के बाकी सदस्यों ने कभी इसे बढ़ावा नहीं दिया और ऐसे खिलाडियों से सक्ती से निप्टा गया मियादाद से कामबली उंगली करने की आदत नहीं गई उन्होंने कहा हमारी टीम में एक अलिखित अनुबंध है कि हमें पाकिस्तान की ओर से खेलने वाले हर खिलाडी का सम्मान करना है हाला कि कुछ खिलाडियों में इसे लेकर जिछक्ती यह हमारी टीम का कल्चन नहीं है यह सिर्फ एक माइनस दो खिलाडियों की बात है और इस तरह खिलाडी हर टीम में होते हैं तो नसल भी दी टिपनिया करते हैं अक्तर ने कहा एक समाज के तौर पर हमें ऐसे व्यवहार को बढ़ावा नहीं देना चाहिए मैं भी अपने समाज से आया हूँ और मैंने यही किया मैंने कनेरिया पर टिपनी करने को साफ कह दिया कि उठा कर बाहर फिक दूंगा क्योंकि यह हमारा कल्चन नहीं है भारत में सभी समस्याएं बताते हैं हल नहीं इशान उन्होंने कहा एक देश के नाते हमें इस तरह के भीदभाव पूर्व विचारों को बढ़ावा नहीं देना चाहिए हमने भी ऐसा ही किया बीते 10-15 साल में हम एक समाज के तौर पर काफी बहतर हुए है कनेरिया की तारीव करते हुए अक्तर ने कहा दानिश ने पाकिस्तान को कई मैच शित्वाने में मदद की दानिश ने 10 साल तक पाकिस्तान के लिए क्रिकेट खेला उन्हें मुश्ताक एहमद पर तरजीह दी गई मुझे अब भी लगता है कि उसका करिया दो साल पहले शुरू होना चाहिए था